नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएँ एवं मनोकामनाएँ पूरी हों। दोस्तों, आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी दूँगा, जिसमें सर्वप्रथम यहाँ पर फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पूरे पाम का एनालाइज कर आप सभी के सामने व्यक्त करूँगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आते हैं फिंगर की लेंथ के विषय में। तो फिंगर की लेंथ पूरे पाम के कंपैरिजन में नॉर्मल है, ना ज़्यादा लॉन्ग है, ना ज़्यादा शॉर्ट है, जो एक बहुत अच्छे काम निकलवा लेने की प्रवृत्ति को बताता है। आमतौर पर ऐसे व्यक्तियों के काम ज़्यादा रुकते नहीं हैं और हर प्रकार से अपने काम को निकलवा लेने में, अर्थात कर लेने में या दूसरों से करवा लेने में सक्षम रहते हैं। यहाँ लिटिल फिंगर की लेंथ के विषय में चर्चा करें तो ये थोड़ी यहाँ पर शॉर्ट है, जो एक प्रकार से कम्युनिकेशन गैप को इंडिकेट करता है, यानी कहीं ना कहीं एक प्रकार की हिचकिचाहट, घबराहट, स्ट्रेंजर से बात करते हुए या फिर अपोजिट जेंडर के प्रति शर्मीलापन, इस प्रकार के योग बनते हैं। लिटिल फिंगर आपके व्यापार का भी योग कारक होता है, तो इस कारण से जैसे रूल्स रेगुलेशन या डिसिप्लिन होते हैं, कहीं ना कहीं उसको मेंटेन करने में थोड़ी चूक हो जाती है या किसी वर्क का रिप्रेजेंटेशन प्रॉपरली नहीं हो पाने के कारण थोड़ा डिले के भी योग थोड़े से बनते हैं। तो इस कारण से थोड़ा जो है बुध के रेमेडीज़ करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ताकि अपने अंदर जो है परफेक्शन और ज़्यादा आए तो आप जो है परफेक्शन बिजनेस से रिलेटेड और ज़्यादा कर सकें। अदरवाइज़ गैप मेंटेन हो रहा है थर्ड और फोर्थ फिंगर के बीच में, जो थोड़ा सा इंडिपेंडेंट नेचर को भी बताता है, लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो कुल मिलाकर के फिंगर में ज़्यादा गैप नहीं है। और यहाँ देखा जाए तो थर्ड फिंगर की लेंथ अच्छी है, तो एक प्रकार का हिम्मती स्वभाव आपके अंदर रहेगा। रिस्क टेकिंग नेचर है, रिस्क लेने से कभी भी पीछे नहीं हटेंगे आप, और नेम फेम आपके लाइफ में अच्छा रहेगा, रॉयल्टी भी अच्छी रहेगी, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग धीरे धीरे करके बढ़ते अच्छा जो है बढ़ते भी रहेगा। फर्स्ट फिंगर की भी लेंथ तकरीबन सेम ही है, ज़्यादा 19-20 का इसमें जो है अंतर है, और फर्स्ट फिंगर का झुकाव भी जो है सेकंड फिंगर की ओर ज़्यादा है, तो इस कारण से धार्मिकता या ऑकल्ट साइंस इसके प्रति रुचि भी देखने को मिलती है। थोड़ा सा कहीं ना कहीं खुद को ज़्यादा टाइम देना या थोड़ा भीड़ से अलग रहना, इस प्रकार का नेचर भी देखने को मिलता है। ज़्यादा भीड़ में रहना या घुलना मिलना, ये सारी चीज़ों में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं देखने को मिलता। फिंगर के ऊपर भी सीधी खड़ी रेखा है, यानी मित्रतापूर्वक स्वभाव है, तो यानी जो आपका व्यवहार है, जो जो व्यक्तिगत जीवन है, उसमें सबसे आपकी बन के रहने वाली रहेगी रिलेशन। और ओवरऑल देखा जाए तो थंब जो है यहाँ पे आपका अच्छा है, तो जो आपका व्यक्तित्व रहेगा वो लोगों के सामने निखर के भी आने वाला रहेगा। यहाँ देखा जाए तो फर्स्ट फेलेंज की लेंथ नॉर्मल है, सेकंड फेलेंज की अच्छी है, तो इस कारण से लॉजिकल नेचर आपका यहाँ पर निकल के आ रहा है। और पाम के साइज़ के विषय में यहाँ चर्चा किया जाए तो पाम का साइज़ यहाँ पर स्क्वेरिश है, तो कहीं ना कहीं हार्ड वर्किंग नेचर को ही ये बताता है।
यहाँ पर खाली बैठना, खाली रहना आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं रहेगा, खुद को बिजी रखे रहना या कहीं ना कहीं वर्क करते रहना, इस प्रकार का नेचर है। शुक्र शासित हाथ है तो लग्जरियस लाइफ की चाहत ज़्यादा देखने को मिलती है। हर प्रकार के शौक, अरमानों को पूरा आप अपने जीवन में करने वाले रहेंगे। अच्छा दिखावटी चीज़ें जैसे होती हैं, एक से ज़्यादा गाड़ी, घर बार, अच्छा रहन सहन, खान पान, कपड़े लत्ते, ये सारे चीज़ शौक बहुत अच्छे होते हैं। और इसी इन्हीं सब चीज़ों में खर्चे भी ज़्यादा होते हैं, साहित्य प्रेम भी ज़्यादा रहता है जिसका शुक्र शासित हाथ होता है। तो यहाँ पर इंस्पिरेशन, मोटिवेशन अच्छा है तो कोई भी काम करने के लिए आपके अंदर प्रेरणा अच्छी रहेगी। प्लानिंग आप ज़्यादा नहीं करेंगे लेकिन एक्शन डायरेक्ट ले लेंगे, इस प्रकार का नेचर निकल के आ रहा है। अब यहाँ पर एक एक पर्वत कर सभी पर्वत रेखाओं के बारे में आपको अवगत कराता हूँ। तो गुरु के क्षेत्र से यहाँ प्रारंभ करते हैं तो गुरु पर बहुत अच्छी आपकी एक प्रोग्रेस लाइन निकली हुई है लाइफ लाइन से, जो एक प्रकार के एम्बिशियस नेचर को बताती है, जिसके कारण व्यक्ति कहीं ना कहीं अपने जीवन में कुछ ना कुछ काम करते रहते हैं। जैसे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को सुधारते रहना, रॉयल्टी को मेंटेन करते रहना, यानी धीरे धीरे करके लाइफ में अच्छी प्रोग्रेस देखने को मिलती है। और कहीं ना कहीं आपके लाइफ में प्रोग्रेस 21 प्लस एज के बाद से ही सडनली स्टार्ट हुआ है, ग्रोथ और अर्निंग सारी चीज़ें। और गुरु माउंट यहाँ पर थोड़ा वीक है तो कहीं ना कहीं फैमिली को लेकर के आप थोड़े अनसेटिस्फाइड रह सकते हैं। अनसेटिस्फेक्शन, अनस्टेबिलिटी फैमिली लाइफ को लेकर के रहने के साथ साथ, जैसे यहाँ आड़ी रेखा है तो ये एक प्रकार के दयालुपन को व्यक्त करता है। तो जैसे कोई आपके पास आएगा तो आप उसको ना नहीं कर पाएंगे, खुद से जितना हो सकता है हेल्प करना, धार्मिक रहना, एक से ज़्यादा सोर्सेज से अर्निंग, ये सारे योग बनते हैं। सैटर्न माउंट दबा हुआ है तो कार्यों में थोड़ा सा विलंब यानी देरी दे देखने को मिलती है, थोड़ा सा जैसे कहीं ना कहीं चिंतात्मक स्वभाव भी ज़्यादा देखने को मिलता है, सोचना ज़्यादा या करना कम, इस प्रकार का नेचर थोड़ा निकलता है। लेकिन ओवरऑल फेट लाइन के विषय में आपकी चर्चा करें तो फेट लाइन कंपेरेटिवली यहाँ पर अच्छी है। और यहाँ पर ये आकर के ये जो एज है अप्रोक्सीमेटली 32 के एज के आसपास में ये जो है रुकी है। और फिर उसके बाद यहाँ पर आपके माइंड लाइन के ऊपर से एक रेखा निकलते हुए सीधे शनि तक गई है और एक शाखा गुरु पर भी झुक रही है। तो तकरीबन लाइफ में जो सडन ग्रोथ और बहुत अच्छा जो टाइम पीरियड लक के अकॉर्डिंगली है आपका, वो यहाँ पर 36 एज के बाद में देखने को मिल रहा है। वही सेम केस यहाँ पर आपके गार्जियन एंजल लाइन में भी देखने को मिल रहा है। गार्जियन एंजल लाइन हालांकि बहुत पहले से ही स्टार्ट हो गई है, ये तकरीबन इनके ट्वेंटी सेवन से लेकर ट्वेंटी नाइन एज के बीच में स्टार्ट हुई है और सडनली आगे जो है बहुत अच्छी बढ़ते जा रही है। तो ये भी एक प्रकार के सपोर्ट सिस्टम को इंडिकेट करता है कि ट्वेंटी सेवन से ट्वेंटी एट के बीच में लाइफ में किसी ऐसे व्यक्ति का एंट्रेंस होने वाला रहेगा जिसके कारण आपको लाइफ में सपोर्ट अच्छी मिलेगी और एक प्रकार से बैकबोन वाला काम जो है ये यहाँ पर देखने को मिल रहा है। जब जब किसी ट्रबल या मुसीबत में रहेंगे, दूसरे का सहयोग या इनका जो ये जो गार्जियन एंजल लाइन है, व्यक्ति विशेष का सहयोग अच्छा मिलेगा जिस जिसके कारण ट्रबल कम होगी और मनोकामनाएं पूरी होगी। अब जैसे उसके बाद सैटर्न लाइन यहाँ पर स्ट्रांग हुई है, सैटर्न पर भी लाइन पहुंची है, गुरु पर भी पहुंची है, तो ये बताती है कि थर्टी सिक्स एज के बाद में आप जो भी कार्य क्षेत्र में रहेंगे उसमें आपको बहुत उन्नति भी मिलेगी और बहुत उच्च पद तक भी आप जाने वाले रहेंगे।
तो ये बहुत ही अच्छा चिन्ह है। विदेश जाने के योग भी इस कारण से ब्राइट बनते हैं। बीच की रेखा अच्छे नॉलेज, अच्छे एडवाइज़र को इंडिकेट करती है। और सूर्य माउंट की चर्चा की जाए तो, तो सूर्य माउंट यहाँ पर कुल मिलाकर के नॉर्मल है आपका। और यहाँ आपके माइंड लाइन के ऊपर से ही एक रेखा निकल के सूर्य रेखा यहाँ पर्वत को काटते हुए बुध और सूर्य के बीच में गई हुई है, जो खुद के बहुत अच्छे प्रॉपर्टी बनने के योगों को भी व्यक्त कर रहा है। अदरवाइज़ देखा जाए तो मरकरी माउंट डेवलप अच्छा है तो जो मरकरी फिंगर की जो कमी थी उसको यहाँ पर फुलफिल इसने कर दिया है, क्योंकि मरकरी माउंट जब उभरा हुआ होता है तो व्यक्ति मन के अंदर कोई बात को नहीं दबाता है। अपनी बात को बड़ी ही सरलता व आसानी से दूसरों के सामने रखने वाले होंगे, चाहे सामने वाले पर्सन की नेगेटिविटी ही क्यों ना हो, लेकिन इस प्रकार से बोलेंगे कि उसको बुरा भी ना लगे और आपका काम भी हो जाए। एक से अत्यधिक रेखा यहाँ पर मधुर भाषी किस्म के नेचर को व्यक्त करता है और कन्विंसिंग नेचर को अच्छा बताता है। आप अपने बातों से कहीं ना कहीं किसी को भी कन्विंस कर सकते हैं, वर्क मैनिपुलेशन भी आपका अच्छा रहेगा और बिजनेस में इस कारण से आपके अच्छे ग्रोथ रहेंगे। बेसिकली ये हीलिंग क्वालिटीज़ को इंडिकेट करता है, तो जो भी व्यक्ति आपके पास आएगा वो कहीं ना कहीं अपने आप को पॉजिटिव फील करने लगेगा। तो ये सारे योग भी हैं। और इसके बाद हृदय रेखा एकदम साफ सुथरी है आपकी, तो इमोशंस फीलिंग्स आपके सेम सेपरेट रहेंगे, उसमें ज़्यादा चेंजेस नहीं है। और ये लाइन यहाँ पर आपके हृदय रेखा पे ही मेनली रुकी हुई है, तो इस कारण से ये एक प्रकार के प्रैक्टिकल नेचर को भी क्रिएट कर रहा है। और ये यहाँ पर बताता है कि कहीं ना कहीं आपका फोकस मनी के ऊपर अच्छा रहने वाला है, खुद को लेकर के ज़्यादा फोकस्ड रहेंगे। और जो एक जो गुरु की शाखा, तो इस कारण से थोड़ा इमोशनल और सिंपैथेटिक नेचर भी यहाँ पर आपका क्रिएट हो रहा है। अदरवाइज आते हैं माइंड लाइन पे, तो माइंड लाइन आपकी इंडिपेंडेंट ही चल रही है लाइफ लाइन से, तो ये एक प्रकार के ज़िद्दीपन को व्यक्त करता है। आपको बचपन से ही हर प्रकार की स्वतंत्रता बहुत अच्छी लगी है और बचपन से आपको मिली भी है इंडिपेंडेंसी। जैसा करियर चुनना है चुनिए, जैसा काम करना है करिए। तो ये इंडिपेंडेंट नेचर को बताता है कि आप किसी के अंडर में या, यानी दब करके काम नहीं कर सकते हैं, और वही ज़िद्दीपन भी आपके अंदर ज़्यादा है, अपनी ज़िद की पूरी करेंगे। ओवरऑल देखी जाए तो माइंड लाइन आपकी अच्छी है, क्योंकि माइंड लाइन स्ट्रेट और ऊपर की ओर जो ये थोड़ी सी मुड़ गई है, तो ये बिजनेस में अच्छे ग्रोथ दिलाती है, अच्छे डिसीजंस आप लेने वाले रहेंगे। लेकिन ये ये योग कब रहेगा यहाँ पर आपके थर्टी फाइव एज के बाद, क्योंकि उसके बाद माइंड लाइन बहुत ज़्यादा ही अच्छी हो रही है और एक शाखा नीचे भी गई हुई है, जिसका मीनिंग ये होता है कि थोड़ा डीप थिंकिंग आपके अंदर आगे चल के आने वाला रहेगा। हर बात के जैसे जड़ तक जाना, इमेजिनेशन स्किल ज़्यादा बढ़ जाना, ये सारे योग भी आपके अंदर होंगे। और ओवरऑल देखा जाए तो माइंड लाइन यहाँ पर आपकी बहुत अच्छी है, तो डिसीजन भी अच्छे लेंगे, दिमाग से अच्छा आप काम कर लेने वाले रहेंगे, प्रोग्रेस भी अच्छी रहेगी। माइंड लाइन पर आते हैं आपके माइंड लाइन के बाद लाइफ लाइन पे, तो प्रोग्रेस लाइन के बाद लाइफ लाइन बहुत ज़्यादा स्मूथ हो गई है और उसके बाद से सपोर्टिव लाइन ने जो यहाँ पर आपका कंटिन्यूस चल रहा है, तो कहीं ना कहीं दूसरे का सहयोग जीवन में आपके बहुत अच्छा बना रहेगा। स्पाउस का भी सहयोग आप कह सकते हैं।
और उसी के कंपैरिजन में यहाँ एक दो जो यहाँ आड़ी रेखा है, ये यहाँ पर व्यक्त करती है कि थोड़ा सा आपको तकरीबन थर्टी फाइव से लेकर के थर्टी सेवन के बीच में एक स्ट्रेस रहेगा और देन आफ्टर एक फोर्टी के एज में थोड़ा सा फैमिली रिलेटेड स्ट्रेस आ सकता है। अदरवाइज़ अभी के टाइम के पीरियड की चर्चा करें तो ट्वेंटी यहाँ पर नाइन के एज में थोड़ा सा एक जो है टेंशन रह सकती है। अदरवाइज़ कोई भी बिग इशू नहीं है यहाँ पर, टेंशन है, है लेकिन कोई भी ऐसा राहु रेखा नहीं है जो बहुत ट्रबल को इंडिकेट कर रहा हो। मंगल के क्षेत्र से भी रेखा उभर के आ रही हैं, हृदय रेखा से भी रेखाएं जा रही हैं, तो थोड़ा सा स्टार्टिंग लाइफ में मैं एग्रेसिव नेचर था, फिलहाल इन सब चीज़ों में कंट्रोल है अच्छा आपका। अंदरूनी और बाहरी मंगल दोनों विकसित हैं, तो शारीरिक गठन, बल, ऊर्जा और मानसिक बल, ये दोनों आपके अंदर अच्छा रहने वाला रहेगा। तो इस कारण से एक प्रकार का जुनून और हौसला भी आपके अंदर है और फिजिकली भी फिट रहेंगे। शुक्र माउंट जैसे अच्छा डेवलप है, पर यह खर्चे अधिक करवाता है और यहाँ की थोड़ी आड़ी रेखा अननेसेसरी वरीज को इंडिकेट करती है जो मनी, हेल्थ या फैमिली लाइफ से रिलेटेड आपको रह सकता है। तो जितना हो सके ओवर थिंकिंग या नेगेटिव थिंकिंग करने से अपने आप को बचाए रखें। वहीं यहाँ की सीधी खड़ी रेखा आपको लाइफ में अच्छी अपॉर्चुनिटीज और सक्सेस को इंडिकेट करता है। तो इस कारण से शुक्र माउंट ओवरऑल देखा जाए तो अच्छा, लेकिन थोड़ी नेगेटिव लाइन के लिए आपको थोड़ा सा शुक्र के रेमेडीज़ कर लेने चाहिए ताकि जीवन में टेंशन कम हो, ग्रोथ अच्छी हो। केतु माउंट पर विभाजित हुई है जीवन रेखा इस प्रकार से, तो ट्रैवलिंग अच्छी रहेगी आपकी और चंद्र माउंट भी अच्छा डेवलप है, तो बोलचाल की कला में ये और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट लेकर के आता है। सकारात्मक सोच रवैया रहता है। मून लक लाइन है तो फीमेल से यानी अपोजिट जेंडर से लाभ मिलने के योग भी रहते हैं, मदर से अटैचमेंट, और उसको शादी के बाद भी प्रोग्रेस ठीक रहती है। और यहाँ देखा जाए तो मरकरी लाइन नहीं है, तो ये यही बता रहा है कि लाइफ में आपके धन तो बहुत अच्छा आएगा, लेकिन उसको रोक पाना आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल रह सकता है। ओवरऑल देखा जाए तो मनी फ्लो अच्छा है, बिजनेस में ग्रोथ अच्छा है, थोड़े और रेमेडीज़ अगर कर लें तो परफेक्शन और अच्छा आपको आ सकता है। तो यह थी कुछ महत्वपूर्ण बातें आपके हाथ से रिलेटेड। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। कोई और अगर रह गया हो तो ज़रूर पूछें। तब तक आपका बहुत बहुत धन्यवाद।